Hi guys, welcome back. So this is Vijay Mishra, your constant guide. So कैसे हो आप सभी लोग? The thing is कि अभी आप लोग का Ssc cgl का नोटिफिकेशन आ गया है और आप लोग फॉर्म भर रहे हो, ठीक है। द मेन प्रॉब्लम अराइज कि आप लोग ये सोच रहे हो कि सर मुझे Ssc cgl का फॉर्म भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए। आप में से बहुत से लोग को इसके बारे में पता भी नहीं है कि एग्जाम का पैटर्न क्या है, क्या क्या आता है। तो फॉर्म भरने से पहले आपको एक करेज चाहिए कि आप फॉर्म भर सकते हो। आपको पता होना चाहिए कि यह जो ये जो पैटर्न आ रहा है क्या इसको मैं फॉलो कर सकता हूँ। तो आज मैं वीडियो में आपके साथ यही सब बातें करने वाला हूँ कि एग्ज़ाम का स्ट्रक्चर क्या है, सारे रिसोर्सेज बताऊँगा कहाँ कहाँ से पढ़ने हैं चारों सब्जेक्ट के, ठीक है। उसके बाद मॉक्स वगैरह कैसे लगाने हैं और मेन होता है कि आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए इस एग्जाम को निकालने के लिए। मैं जो बताने जा रहा हूँ आप लोग को, ये बात आप ध्यान रखिएगा। देखिए इस एग्जाम को निकालने के लिए ना आपको थोड़ा पेशेंस रखना होगा, ठीक है, क्योंकि एग्जाम किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम पर थोड़ा सा डिले हो सकता है, कुछ भी चीज़ें आगे पीछे हो सकती हैं, पहली बात। दूसरी बात ये भी हो सकता है कि ये जो सीजीएल का एग्जाम है ये वाला आपका लास्ट सीजीएल हो, क्योंकि फिर नेक्स्ट ईयर से सीईटी एप्लीकेबल हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका लास्ट सीजीएल है, वैकेंसीज अभी तक अनाउंस नहीं है, तो वैकेंसीज कम ज़्यादा आ सकती हैं। हो सकता हूँ लास्ट ईयर छः हज़ार के आसपास आई थी, हो सकता है इस बार पाँच ही हज़ार आए, साढ़े पाँच हज़ार आए, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सा आप लोग पेशेंस रखना और डेडिकेशन रखना। उसके बाद अगर एक बार जॉब मिल गई फिर तो जॉब्स में आपको पता है बहुत अच्छी अच्छी हैं। मैं एक अलग वीडियो बना दूंगा पूरी कौन कौन सी जॉब है, क्या ग्रेड पे पे है, आप लोग पूछ रहे थे। लेकिन अभी हम बात करते हैं एग्जामिनेशन के बारे में। जैसे मान लो आपका टीयर वन आने वाला है, ठीक है, तो भी टीयर वन आपका अप्रैल में होगा। तो अप्रैल के हिसाब से अभी चार मंथ आपको एक डेडिकेशन प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, डेडिकेटेड प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, ओके, ठीक है। तो जो मैं आपको स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ, जो मैं exam pattern बताने जा रहा हूँ, सब कुछ ये जान लीजिए एप्लीकेबल होगा Ssc cgl के लिए, साथ ही साथ chsl के लिए और साथ ही साथ एमटीएस के लिए। ये तीनों एग्जाम एक ही टाइप के होते हैं, एक ही स्ट्रक्चर के होते हैं। सीजीएल थोड़ा हाई, उससे नीचे chsl, उससे नीचे एमटीएस, ऐसा ही होता है, ठीक है। और सबसे पहले exam pattern की बात करूँ, देखिए exam pattern कुछ ऐसा होता है, इस पूरे एग्जाम में फोर टीयर में एग्जाम होता है, tier one, tier two, tier three, tier four. Tier one में क्या होता है कि आपके चार सब्जेक्ट आते हैं, इंग्लिश, मैथमेटिक्स, रीजनिंग और आपका जीके। टोटल ये पेपर जो होता है दो सौ मार्क्स का होता है, एक घंटे का होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका होता है टीयर टू। टीयर टू में सिर्फ मैथ्स और इंग्लिश आती है, लेकिन दो सौ दो सौ मार्क्स की आती है, टोटल चार सौ मार्क्स हो जाते हैं। वो दो दो घंटे के पेपर होते हैं, टोटल चार घंटे का पेपर होता है, दो शिफ्ट में होता है, ठीक है। और वो हो जाता है आपका फोर हंड्रेड मार्क्स का। और टीयर थ्री जो आपका होता है वो होता है डिस्क्रिप्टिव पेपर, जिसमें आपका क्या आता है कि एक आपको ऐसे लेटर ये सब लिखना होता है, पेन पेपर बेस्ड होता है, ठीक है। इसमें आपको ऑनलाइन टाइप नहीं करना होता, आपके जाके वहाँ पे एग्जाम होता है, ठीक है। नौ ये पूरा tier one, tier two, tier three सात सौ मार्क्स का होता है। इसमें से ही मिला के आपकी पूरी वो बनती है, फाइनल मेरिट बनती है। जैसे मेरा आपको मैंने बताया था स्कोर सिक्स फोर्टी सेवन, वो सात सौ में से ही था। अब सात सौ में आपका बन गया, उसके बाद आपको कॉल किया जाता है डीवी के लिए, या फिर डीवी के पहले या फिर बाद में आपका साथ में टीयर फोर भी होता रहता है। टीयर फोर क्या होता है कि कुछ ही डिपार्टमेंट्स के लिए होता है, जिनमें आपका टाइपिंग होता है, एक सीपीटी और डेस्क होता है, वो बाद में आपको बता दूंगा, पीपीटी बनानी होती है, ठीक है।
तो आप अगर main tier one, tier two, tier three अगर निकाल लेते हो तो उसके बाद आपका सारा काम ईजिली हो जाता है। मेन ये तीन सेक्शन होते हैं। ना देखिए जो आपके टीयर वन में सब्जेक्ट्स आते हैं ये चारों, इंग्लिश, जीके, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, इसमें से रीजनिंग और जीके एक ऐसा है जो कि सिर्फ यहीं तक रहता है। मैथ्स और इंग्लिश जितना आप पढ़ोगे उतना आपको टीयर टू में फायदा देगा, ठीक है। तो ये जो मैं स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ इसमें क्या होता है, टीयर वन टीयर टू साथ में चलता है। अगर आप जब आप मैथ्स इंग्लिश अच्छे से पढ़ ही रहे हो तो वो आपको टीयर टू में भी काम में आता है, ठीक है। आप क्या बोलोगे सर टीयर वन की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली सबसे पहला पड़ाव तो उसका टीयर वन ही है। टीयर वन में आप जितना अच्छा करोगे उतना ही अच्छा है। क्यों? क्योंकि इसमें एसएससी में क्या होता है कि आपका जो टीयर वन है, टीयर टू है, टीयर थ्री, तीनों के स्कोर जोड़े जाते हैं, कोई भी क्वालिफाइंग इन नेचर नहीं होता है, ठीक है। तो टीयर वन में आप जितना ज़्यादा ज़्यादा स्कोर करोगे, ठीक है, जैसे लोगों के 170 आते हैं, 180, 190, जितना ज़्यादा स्कोर करोगे उतना ही ज़्यादा आप लीड लेके आगे रहोगे, ठीक है। अच्छा ये बात आप ध्यान रखना, ये जो मैं आपको स्ट्रेटजी बताने जा रहा हूँ ये C G L, C H S L, M T S तीनों के लिए काम करेगा। सेम पैटर्न होता है और सेम सब्जेक्ट्स होते हैं, तो इसलिए ये बात ध्यान रखना कि आप तीनों की तैयारी एक साथ कर सकते हो। नाउ कमिंग टू इस वीडियो को आप पूरा देखना जिससे आपको पता चले तीनों एग्जाम का प्रिपरेशन कैसे आप साथ में कर सकते हो। आप वन पॉइंट फाइव एस पे चाहे लगा लो, लेकिन एक एक बात ध्यान सुनना जो मैं बोलने जा रहा हूँ, ठीक है। टीयर वन का सबसे पहले आपको पैटर्न क्लियर हो गया, जो आप, आपका एग्जाम होने वाला है अप्रैल में। सेक्शनल टाइमिंग कोई भी नहीं होगी, ठीक है। तो दो सौ मार्क्स का पेपर, एक घंटे का कॉम्पोजिट टाइम। आप वैसे वैसे अपनी स्ट्रेटजी फॉलो करिए और चार मंथ में अपनी पूरी तैयारी कर लीजिएगा। स्टार्टिंग में सब्जेक्ट वन रीजनिंग। सबसे पहले रीजनिंग की अगर बात करें, देखिए रीजनिंग में क्या होता है, दो तरह के टॉपिक्स होते हैं, एक वर्बल एक नॉन वर्बल, ठीक है। रीजनिंग बहुत ही ईजी टाइप की होती है, टिपिकल जैसे बचपन में हम लगाते थे वैसे रीजनिंग नहीं है जो कि बैंकों में आती है, पजल और सिलोजिज्म ये सब नहीं आता। सिंपल रीजनिंग आती है, हर बच्चा जो तैयारी करता है आराम से पैंतीस चालीस के आसपास स्कोर कर ही लेता है, लेकिन आपको इसमें मैक्सिमाइज करना है स्कोर। तो आपको करना क्या है, यूट्यूब से जो चीज़ समझ में नहीं आ रही उसको सीख लो, ठीक है। और मेन है किरण का आप प्रीवियस ईयर का ये बुक मंगा लो और उसको प्रैक्टिस करते रहो ढेर सारा, जितना प्रैक्टिस हो सकता है उतना प्रैक्टिस करो अच्छे से, ठीक है। Coming to next topic that is GK और जीएस। देखिए एसएससी में जीके लोगों को बहुत हॉन्ट करती है, क्यों? क्योंकि थोड़ा सा हुआ क्या है कि जब से टीसीएस ने इस एग्जाम को कराने लगी है तब से टीसीएस ने थोड़ा सा करंट अफेयर्स ज़्यादा डालने लगा है। अभी आपके मान लो पच्चीस क्वेश्चन आते हैं, उसमें आठ से दस क्वेश्चन आपके करंट अफेयर्स के होते हैं, तो आपको करंट अफेयर्स पे भी ध्यान देना होता है। दो टॉपिक होते हैं, एक होता है स्टैटिक जीके, एक होता है करंट अफेयर्स, ठीक है। स्टैटिक जीके में करना क्या है आपको, आपके हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, ज्योग्राफी और साइंस ये सब आ जाता है। और करंट अफेयर्स में आपको जो कि पता है डेली की हैपनिंग्स आती हैं। करंट अफेयर्स की बात करूँ तो आपको करंट अफेयर्स क्या करना है, डेली इसमें पढ़ना नहीं है आपको। आप क्या करो कि मंथली पीडीएफ उठाना, वो द हिंदू का मंथली रिव्यू आता है ना अड्डा वाला, उसको उठाना मंथ में एक बार, वो चालीस पचास पेज का होता है, दो तीन दिन लेके उसको कर लेना, आपका मंथली पीडीएफ हो जाएगा और उसको दो तीन बार रिवाइज कर लेना। करंट अफेयर्स हो गया। फिर आपका आता है क्या बोलते हैं स्टैटिक जीके। इसके लिए आपको पता है कि आपकी लूसेंट की बुक आती है, आप सब लोग जानते होंगे। लूसेंट की बुक बेस्ट है, उससे आप हर सब्जेक्ट का जो है भी है पढ़ लो। जो चीज़ समझ में नहीं आ रहा, कुछ वीडियो के थ्रू समझना है तो यूट्यूब पे वीडियोस पड़े हैं, उनसे आप पढ़ लो। और लास्ट में आपको करना क्या है, Previous year papers. जीके में और इंग्लिश में प्रीवियस ईयर पेपर बहुत ही ज़्यादा मैटर करते हैं, एग्जैक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं उठ के, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप बुक को रख लो, आप जो भी टॉपिक पढ़ रहे हो, मान लो आपने हिस्ट्री से हिस्ट्री पढ़ा लूसेंट से, ठीक है, कहीं से पढ़ा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा डालो। ज्योग्राफी पढ़ा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगा डालो, ठीक है। प्रीवियस ईयर की जो बुक आती है वो थोड़ा मोटी होती है, तो उसमें आप लास्ट के 10 साल के या 5 साल की करना, तो 2 या 3 बार रिवाइज कर लेना, रिविजन इज वेरी मस्ट, ठीक है। Now coming to two most important subjects and that is quant and English, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए क्वांट और इंग्लिश आपका ऐसा होता है ना कि ढाई सौ ढाई सौ टोटल टीयर 1 टीयर 2 मिला के बता रहा हूँ, तो 700 में से 500 मार्क्स का तो आपको क्वांट और इंग्लिश ही आता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। कमिंग टू क्वांट, क्वांट में कुछ नहीं करना है, आपको दो एडुकेटर को फॉलो करना है, एक एडवांस मैथमेटिक्स के लिए, एक अरिथमेटिक मैथमेटिक्स के लिए। एडवांस मैथमेटिक्स के लिए पवन राव सर पढ़ाते हैं, उन्होंने यूट्यूब पे पूरा फ्री में एडवांस मैथ्स पढ़ा रखा है, मैंने पढ़ा था, पूरी प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उसको उठाइए, पढ़िए, जो जो नोट करवा रहे हैं पूरा नोट्स बना लीजिए। फिर आते हैं आपका अरिथमेटिक पे। अरिथमेटिक पे एक अभिनय सर हैं, एक गगन प्रताप हैं, एक Rakesh Yadav हैं, ठीक है। तो किसी भी एक को उठा लो आप। अभिनव सर ने, अभिनय सर ने वैसे पूरा फ्री में पढ़ा रखा है, गगन सर का और ये राकेश सर का फ्री में है नहीं पूरा मेरे ख्याल से। तो अभिनय सर ने जो पूरा प्लेलिस्ट बना के पढ़ा रखा है, आप उनसे पढ़ लो। आपने इन दोनों से पढ़ लिया, जो भी चैप्टर पढ़ रहे हो, फिर साथ में आप क्या करना है, प्रीवियस ईयर बुक्स लगाना है आपको, ठीक है ना। जो प्रीवियस ईयर है ये यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। प्रीवियस ईयर आपको लगाना है एटलीस्ट 2 या 3 बार, इसलिए जब आप फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो तो साथ ही साथ इनको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगाते जाओ। मान लो आपने प्रॉफिट लॉस किया, उसके प्रीवियस ईयर लगा लो, टाइम एंड डिस्टेंस स्पीड किया, उसके लगा लो, ठीक है। तो अलग से प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है, पहले आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही कर लो। और इसमें एक आपको नोट्स लेने पड़ेंगे, Rakesh Yadav के नोट्स ले लो, क्योंकि Rakesh Yadav के नोट्स इसलिए होते हैं इंपॉर्टेंट क्योंकि इसमें इफिशिएंट वे में कैसे आप क्वेश्चन को किस तरीके से फास्ट सॉल्व कर सकते हो, फास्टेस्ट वे में कर सकते हो, ठीक है। तो पहले आपको दोनों एजुकेटर से पढ़ लेना है, ठीक है, साथ ही साथ प्रीवियस क्वेश्चन लगाना है, साथ ही साथ आपको नोट से पढ़ना है। ये तीन काम करना है आपको क्वांट में और मैथमेटिक्स में, ठीक है। आपको मैथमेटिक्स में एक चीज़ का और ध्यान देना है, स्पीड का। अपनी स्पीड पे आप डेली काम करिए। मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ 15 से 20 मिनट आप अपनी स्पीड को दीजिए। मैंने इस पर फुल फ्लेजर वीडियो बना रखा है, how to improve calculation speed, आप उसको देखना। उसमें क्या है कि मैंने यही बता रखा है कि आपको तीन चीज़ों पर काम करना है। एक तो 2 डिजिट का एडिशन इन माइंड, 2 डिजिट का मल्टीप्लिकेशन इन माइंड और फ्रैक्शन टू परसेंटेज कन्वर्जन कैसे आपको आना चाहिए बहुत ही फास्टली, ठीक है। And coming to last English. English की बात करें, देखिए इंग्लिश में क्या होता है कि एजुकेटर कोई इतना यूट्यूब पे पढ़ाता नहीं है, लेकिन बुक्स बड़ी अच्छी आती हैं। दो बुक बहुत ही अच्छी हैं। एक Neetu Singh की Plinth to Paramount आती है, जो कि मेरे पास ये पढ़ी भी है, ये देख सकते हो, ठीक है। मैंने इसी से पढ़ा है पूरा, आप देखो कितनी <laughs> वो हो गई है। तो ये है एक, ये है, ठीक है। और दूसरी एक आती है S P Bakshi की बुक। आपको S P Bakshi और इसमें से कोई भी एक ले लेनी है या फिर दोनों ले लो, लेकिन पढ़ो आप एक से। मैं क्या करता था, मैंने इससे पूरा पढ़ा आपका ग्रामर, ठीक है, और इसमें जो क्वेश्चन है वो भी लगा लिए, और जो S P Bakshi की एक्सरसाइज है उसको भी लगा लिया। तो उससे क्या हुआ, आपका ग्रामर पे होल्ड बन जाता है। इंग्लिश का सेकंड पार्ट, इंग्लिश का सेकंड पार्ट होता है आपका वोकैब का। तो वोकैब के लिए ये बुक पढ़ी है मैंने, इस पर भी सेपरेट वीडियो बना रखा है, how to read word power made easy. देखिएगा उसको 5 लाख से ज़्यादा लोगों ने देख रखा है।
समझाया है मैंने कैसे आप इसको इफिशिएंट वे में पढ़ सकते हो, ठीक है। और वोकैब के लिए देखो आपको दो काम करना है। एसएससी में antonym, synonym, one word substitution ये सब भी आता है, इडियम्स, फ्रेजेस वगैरह, ठीक है। इस बुक को जब आप पढ़ोगे तो आपका क्या है कि थोड़ा सा बेसिक क्लियर हो जाएगा, अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी कि इंग्लिश के वर्ड्स को समझते कैसे हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको ये भी देख लेना है कि जो ये बुक है या फिर ये या फिर Neetu Singh या फिर वो S P Bakshi, इनके पीछे आपके जो वोकैब्स हैं, antonym, synonym, one word, idiom phrases, उनको थोड़ा सा रटना पड़ेगा, थोड़ा रटना पड़ेगा और दो तीन बार उनको रिवाइज कर लेना। तो आपका वोकैब यहाँ से भी हो रहा है और इससे भी लास्ट में एक फाइनल टच मिल रहा है, ठीक है। तो इससे करना या फिर S P Bakshi से करना, दोनों से मत करना, किसी एक से करना और उसको मल्टीपल टाइम रिवाइज कर लेना, ठीक है। तो ये हो जाएगा। और प्लस आपका लास्ट में इंग्लिश में आता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देखिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि रीडिंग जितना आप करोगे उतना ही ज़्यादा आपका टीयर टू में इंग्लिश में आपको हेल्प मिलेगी। टीयर टू जब का जो एग्जाम होता है ना इंग्लिश का, उसमें क्या होता है कि आपको दो सौ क्वेश्चन आते हैं। तो दो सौ क्वेश्चन में आपकी इंग्लिश की अंडरस्टैंडिंग जितनी अच्छी होगी उतना ज़्यादा आप बढ़िया से परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है, कीप इन माइंड। तो ये हो गया आपका सबका सब्जेक्ट्स का, ठीक है। अब स्ट्रेटजी आप इस तरह से बनाओ कि कैसे आपको चार मंथ में इसको पूरा करना है। मैं कभी आपको एक प्लान शेयर कर दूंगा कैसे कैसे आपको पर डे आप क्या कर सकते हो। रही बात आप लोग मॉक का पूछोगे कि मॉक कैसे कैसे करें, देखो मॉक का एक ही फंडा है। अभी जैसे स्टार्टिंग में आपको मॉक्स कम लगाने, जैसे एक मॉक आप आज लगाओ जो मैंने आपको दिया है प्रिपरेशन के स्टार्टिंग में, फिर आप क्या करो एक मॉक आप क्या करो हर दो हफ्ते में एक मॉक लगाते रहो एक महीने तक। फिर एक महीने बाद जब आपकी प्रिपरेशन और अच्छी हो जाए तो उसके बाद क्या करना है आपको मॉक्स की फ्रीक्वेंसी को बढ़ा देना है, ठीक है। इस तरह से आपका मॉक्स हो गया। प्लस अपने मॉक्स का ना रिकॉर्ड रखो कि आप हर मॉक में कितना स्कोर कर रहे थे, क्या इम्प्रूवमेंट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। प्लस एक बात और ध्यान रखना, ध्यान रखना कि आप मॉक कोई भी लगा लो, कैसा भी लगा लो, लेकिन हर कंपनी एक होता है लाइव मॉक जरूर कराती है। जैसे ग्रेडअप के हुआ करते थे, एस एस सी ट्यूब के होते थे, और भी कंपनीज हैं, तो वो लाइव मॉक जरूर अटेंड करना, क्योंकि लाइव मॉक में क्या होता है आपको रियल टाइम सिचुएशन पता चलता है कि आप कहाँ स्टैंड कर रहे हो, ठीक है। और लास्ट में एक बात करूंगा मैं Constant Guide का फंडा। Constant Guide का मेरा आपका जो फंडा है इस एग्जाम को लेकर, वो ये ध्यान रखना कि आप ना इस एग्जाम को ये मान के चलो कि ये मेरा ना आखिरी एग्जाम है, एक शॉट दूंगा लेकिन अपना बेस्ट शॉट दूंगा मैं, ठीक है। आप क्या करना कि अभी चार महीने हैं, जी जान से लग जाओ। जब आप इसकी तैयारी कर रहे होगे तो आपको साथ में सी एच एस एल की तैयारी भी हो जाएगी, एम टी एस तैयारी भी हो जाएगी, तो कुछ अलग से नहीं करना और पूरा जी जान लगा देना, अच्छे से तैयारी करना, ये भी कमी नहीं होनी चाहिए तैयारी में, ठीक है। आप पूरा अगर मेहनत से तैयारी करोगे, मैं मानता हूँ थोड़ा सीजीएल का जो एग्जाम होता है एसएससी का टाइम लेता है, पेशेंस रखना, एक साल का पूरा प्रोसेस चलेगा। अभी आपका टीयर वन होगा, फिर टीयर टू होगा, फिर टीयर थ्री होगा, फिर टीयर फोर होगा, ये सब तुम्हें एक डेढ़ एक साल के आसपास लग जाएगा, एक डेढ़ साल लग सकता है। पेशेंस रखना और कहीं भी डिमोटिवेट मत होना, ठीक है। चलिए तैयारी करिए, मेहनत करिए अच्छे से, एंड ऑल द बेस्ट. मैं पूरी प्रिपरेशन में आपके साथ बना रहूँगा। कुछ भी प्रॉब्लम हो, कहीं से भी हो, आप डाउट हो, आप कमेंट में मुझसे पूछो, कमेंट कर दो, मैं रिप्लाई कर दिया करूँगा। और मुझे आप वैसे भी सोशल मीडिया पे मैसेज कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, आपको नीचे लिंक मिल जाएगी। बाकी मैं इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स का भी स्ट्रेटजी आपको बता दूंगा कभी, ठीक है, आप ध्यान से देखना उसको। And bye bye, have a great day.